हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी लोगों का SahaniClasses में स्वागत है। दोस्तों ये आज का जो मेरा टॉपिक है ये है मैथ का, जो कि time and distance का क्वेश्चन है। और यहाँ से आपको बता दें दोस्तों, किसी भी एग्ज़ाम में आप देखोगे तो टाइम एंड वर्क और प्लस time and distance से क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो आपको मैं बताऊं कि आज हमने जो इसमें लिया है बहुत ही बेसिक क्वेश्चन लिया है, चूँकि लेक्चर वन है अपना, ये लेक्चर वन में आपको बेसिक क्वेश्चन ही मैं बताने वाला हूं। और चूँकि दोस्तों आपको बताएं, जैसे अभी हमारा क्या है Upsssc का एग्ज़ाम होने वाला है, तो वहाँ पे मैं बताऊं कि वो एग्ज़ाम ओरिएंटेड है, उसी को ध्यान में रख के ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। बाकी ये क्वेश्चन आपको जो भी क्वेश्चंस हैं इस टाइप के या फिर time and distance में जो मैं आगे पढ़ाऊँगा, ये आपको हर एक एग्ज़ाम में मतलब हेल्पफुल होगा, ठीक है। अभी ये क्या है हमारा Upsssc के लिए ही है, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं time and distance, ठीक है, क्या होती है time and distance, जिसको आप बोलते हो समय एवं दूरी, समय व दूरी, ठीक है, time and distance. पहली बात तो यहाँ पर हमें पता होना चाहिए कि कुछ इसके बेसिक जो फार्मूले हैं, जैसे दोस्तों आपको पता है कि चाल बराबर क्या होती है, ठीक है। पहले हमें पता होना चाहिए कि स्पीड हमारी क्या होती है। स्पीड स्पीड का मतलब होता है जो भी हमारी दूरी तय करनी है, distance अपॉन क्या हो जाएगी, टाइम, ठीक है ना। तो हम लोग इसको शॉर्ट में distance को डी लिख देंगे तो भी चलेगा, यानी दूरी बटे के क्या होता है दोस्तों, समय होता है, ठीक है ना। अब क्या होगा, इसके बाद तीन बेसिक फार्मूले हैं जो कि हमेशा इसको यूज करना पड़ता है। तो अगला हमारा फार्मूला होगा distance का। Distance मतलब कि दूरी, दूरी का क्या होता है आपको, चूंकि अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा आपको, स्पीड को मल्टीप्लाई करेंगे आप, स्पीड इनटू टाइम यानी कि समय, यानी चाल हमारी होगी और गुणे क्या होगा, समय होगा। ये बेसिक फार्मूले हैं जो कि आपको यूज करना पड़ता है इसको क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है ना। नेक्स्ट हमारा क्या आएगा दोस्तों, समय आएगा। समय बराबर, या फिर हम बोले तो टाइम इक्वल टू क्या होगा, टाइम, टाइम बराबर क्या होगा, तो यहाँ भी होगा दूरी बटे चाल, यानी कि D upon speed, distance upon speed हो जाएगी हमारी क्या, टाइम।
ये तीन बेसिक फार्मूले ही हैं जो कि पूरे इस टॉपिक में हमें यूज करना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि पहला हमारा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक कार 520 किलोमीटर की दूरी, एक कार 520 किलोमीटर की दूरी 13 घंटे में पूरी कर लेती है। यानी एक कार है जो कि उसकी स्पीड की आपको बता रहा है कि दूरी क्या है, 520 किलोमीटर की दूरी को 13 घंटे में क्या करता है, पूरा करता है। तो कार की चाल होगी, ठीक है, चाल आपसे पूछा जा रहा है, यानी स्पीड आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पे हमने लिखा है चाल क्या होगा। अब देखिए तीन चीज़ें हमें चाहिए होते हैं, तीन में से कोई एक जो है आपको वहाँ पे सर्च करना पड़ता है। जैसे यहाँ पे कह रहा है कि दूरी क्या है, 520 केमी है, यानी कार जो है distance कवर कर रही है 520 किलोमीटर्स, कितने में, इन 13 आवर्स में। ये आवर्स में है और ये भी किलोमीटर आपको दे रखा है। पूछा क्या है यहाँ पे कि चाल बता दो, तो चाल आपको सिंपली आपको क्या करना है, चाल बराबर फार्मूला आपको पता है क्या होता है, distance अपॉन क्या होगा, टाइम होगा। तो चाल बराबर हम लोग निकालेंगे दोस्तों 520 किलोमीटर अपॉन क्या हो जाएगी, 13 घंटे को आप डिवाइड करोगे 13 आवर से तो 4 टाइम जाएगा, 13 चौका बावन, यानी 40 किलोमीटर प्रति घंटा इसका स्पीड निकल के आता है, यानी कि 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड आएगी। तो एक चीज़ अभी यहाँ पे आएगा कि आप मिनट्स में भी कभी-कभी आपको क्वेश्चंस दे देता है आंसर आपको फाइंड आउट करने के लिए मिनट में। अगर यही बात अगर आपको कह दे, यहाँ पे मैं यहाँ पे ऐड कर दूँ कि जो कार है वो 520 किलोमीटर की दूरी जो है 13 घंटे में तय करता है, तो उसकी चाल प्रति मिनट में कितनी होगी, ठीक है ना। प्रति मिनट अगर आपसे पूछा जाए मिनट में, मीटर प्रति सेकंड में मिनट कर रहा हूँ, तो अगर आपसे पूछा चूंकि ये किलोमीटर प्रति घंटा है, ये क्या है, किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है ना, तो आपसे पूछा जाएगा मीटर प्रति सेकंड में बता दो, ऐसा पूछेगा मीटर प्रति सेकंड। तो मीटर प्रति सेकंड को हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं, जैसे आप देखो कि यहाँ पे दे रखा है 40 किलोमीटर प्रति घंटा दिया है। अब इससे हमें क्या करना पड़ेगा, अगर मीटर प्रति सेकंड में बताना पड़े तो हम क्या करते हैं दोस्तों कि एक चीज़ आपको यहाँ पे मैं ऊपर फार्मूला को हटा के यहाँ पर मैं बता दूँ आपको कैसे हम लोग मीटर प्रति सेकंड में चेंज करते हैं, ठीक है ना। जैसे मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, देखिए कि एक किलोमीटर जो होता है, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर में कितनी जो है एक किलोमीटर की मैं बात कर रहा हूँ, एक किलोमीटर में कितने जो है मीटर होते हैं, तो एक हज़ार मीटर होता है, है ना। और इसके बाद एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, एक घंटे में मिनट की अगर बात की जाए तो साठ मिनट में साठ सेकंड से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, छत्तीस सौ सेकंड, ठीक है ना, छत्तीस सौ सेकंड। यानी हम अगर मीटर प्रति सेकंड की बात करें तो एक हज़ार मीटर बटे के हम अपॉन कर देंगे थर्टी सिक्स हंड्रेड, और इसको क्या करोगे, कैंसिल अगर आप करते हो तो क्या होता है, पाँच दूनी जो है दो पचे दस और यहाँ पे अठारह दूनी छत्तीस, यानी ये क्या निकल के आ रहा है, दो पचे दस है, दो से हम कैंसिल कर रहे हैं ना, पाँच बटे अठारह, तो पाँच बटे अठारह हमारी क्या निकल के आई, ये आया कि ये मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि हमने एक किलोमीटर को सिर्फ बदला है, एक किलोमीटर को हमने एक घंटे से चेंज किया है तो पाँच बटे अठारह आया। यानी कहने का मतलब है कि एक व्यक्ति, कोई भी एक व्यक्ति होगा, वो क्या करेगा कि पाँच मीटर चलने के लिए क्या कितना टाइम लेने वाला है, अठारह सेकंड टाइम लेने वाला है। तो अब इसको चालीस मीटर, चालीस किलोमीटर प्रति घंटे को अगर मीटर प्रति सेकंड में चेंज करना पड़े तो हम क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह से इसको मल्टीप्लाई करा देंगे, तो जो भी हमारा आएगा उत्तर वो क्या हो जाएगा, मीटर प्रति सेकंड में हो जाएगा। इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, मीटर प्रति सेकंड में चेंज करते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको इस तरीके से आंसर मिलेगा। तो आगे भी बहुत सारे क्वेश्चन इस तरीके से मिलेंगे आपको देखने के लिए। तो ये इसका आंसर हो गया आपको चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैं देखता हूँ क्या है। देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है कि एक व्यक्ति मोटरसाइकिल के द्वारा, एक व्यक्ति जो है मोटरसाइकिल के द्वारा तीन सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी चार घंटे बीस मिनट में क्या करता है, चार घंटे बीस मिनट में पूरी कर करे तो उसकी चाल होगी। यानी एक व्यक्ति है, यहाँ देखिए एक व्यक्ति है जो कि तीन सौ नब्बे किलोमीटर, तीन सौ नब्बे किलोमीटर की जो distance है उसे कवर करता है। ये आपको distance मिल गई। अब उसे कवर कर रहा है कितने टाइम में, चार घंटे बीस मिनट में इसको क्या कर रहा है, ये कवर कर रहा है। ये टाइम आपको दे रखा है। पूछा क्या है कि उसकी चाल बता दो, आपसे स्पीड पूछा गया कि इसकी स्पीड क्या होगी, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर जो ये दिया रखा है, यहाँ पे किलोमीटर है, तो जब भी, भी हमें किलोमीटर्स में दिया रहेगा तो हमेशा हमारा आंसर क्या आएगा, चाल जो आएगी, चाल हमेशा क्या आएगी, किलोमीटर प्रति घंटे में ही आएगी, ठीक ना। जब भी, भी आपको दूरी जो है किलोमीटर में दिया है तो आंसर हमेशा क्या आएगा, किलोमीटर प्रति घंटे में आएगा। लेकिन जब दूरी आपको मीटर में दिया है, जब दूरी आपको मीटर में दिया रहेगा तो आंसर हमारा हमेशा मीटर प्रति सेकंड में आएगा। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो जैसे यहाँ पे दिया है कि किलोमीटर दिया है तो हमारा आंसर भी क्या आना चाहिए, किलोमीटर में ही आना चाहिए।
तो यहाँ पे ये कह रहा है, देखो कि एक व्यक्ति है, किसी निश्चित दूरी से वो चल रहा है, मान लो यहाँ किसी निश्चित पॉइंट से वो चला 390 किलोमीटर 390 किमी जो है वो कवर कर रहा है। कितने टाइम में कर रहा है? चार घंटे 20 मिनट में कर रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको पहले हम जो है सही करेंगे, यानी जो ये मिनट दे रखा है इसको भी आवर्स में चेंज करेंगे, ठीक है ना। इसको आवर्स में चेंज करोगे, चूँकि हमें क्या निकालना था दोस्तों, यहाँ पे देखो हमें चाल निकालना था, और चाल बराबर क्या होता है, यानी स्पीड इक्वल टू क्या होती है, दूरी बटे समय होता है। क्या होता है? दूरी बटे समय होता है, यानी speed equal to distance upon time होता है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर दूरी हम रखेंगे 390 अपॉन क्या करेंगे, अब देखो इसको मीटर में पहले चेंज करोगे, इसको सही करोगे, चूँकि आवर्स में हमें करना पड़ेगा, ये मिनट को हटाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे चार घंटे बीस मिनट को अपॉन सिक्सटी कर दोगे तो ये आवर्स में चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। इसको जैसे कैंसिल करते हैं, बीस एक कम बीस और बीस तिया साठ, यानी एक बटे तीन हो गया, यानी एक सही चार सही तीन बट चार बट चार सही एक बटे तीन को हम अब इसको क्या करेंगे, इस तरीके से कर लेंगे कि चार तीन बारह एक तेरह बटे तीन, ये हमारा अभी कम्प्लीटली जो है आवर्स में चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे क्या करोगे, तेरह बटे के तीन आप रखोगे तो ये क्या करेगी, इन्वर्स हो जाती है। हम लोग जानते हैं कोई भी आइटम हो, कोई भी हम लोग मैथमेटिकल कैलकुलेशन करते हैं, वहाँ पे अगर अपॉन के अप बट जैसे कोई भी है वैल्यू, उसके अपॉन के अपॉन में भी कुछ होगा तो वो इन्वर्स हो जाता है, ठीक है ना। तो हम लोगों ने क्या किया, इस जो चार घंटे बीस मिनट था, इस बीस मिनट को भी आवर्स में चेंज किया और पूरे वैल्यू को हम लोगों ने आवर्स में कन्वर्ट करके यहाँ पे रख दिया, यानी ये क्या है हमारा चार घंटे बीस मिनट ही है, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगी, तीन सौ नब्बे बटे ये तेरह हो जाएगा, और इन्वर्स होने का मतलब क्या है, तीन मल्टीप्लाई में आ जाएगी, तेरह तिया उनतालीस, तीन बार जाएगा और तीन त्रिक का नौ, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा क्या, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा उसकी चाल निकल के आती है। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं ये बात आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है ना। और इसी टाइप से क्वेश्चन, अभी ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, क्योंकि बेसिक अंडरस्टैंडिंग होगा तो आपको आगे के क्वेश्चन समझ में आएंगे। तो आपको दो तीन पॉइंट याद रखना है कि जब भी, भी हमारा जो है distance अगर किलोमीटर में दिया है तो आंसर जो हमारा आएगा क्या आएगा, हमेशा जो आंसर आएगा अगर चाल पूछा गया स्पीड हमेशा जो है किलोमीटर प्रति घंटा में ही आता है। और अगर आपकी जो है आपको दिया है दूरी अगर आने की distance अगर आपको मीटर में दिया है तो हमेशा जो हमारा आंसर आएगा वो चाल अगर पूछा गया है तो मीटर प्रति सेकंड आएगा, ठीक है ना। और कभी-कभी ये देता है कि आपको मीटर प्रति सेकंड चाल दिया रहता है और आपसे पूछा जा सकता है, किलोमीटर पूछा जा सकता है, या फिर इस तरीके से आपको क्वेश्चंस दिए जाते हैं, ठीक है ना। कन्वर्ट करने के लिए भी आपको दे, दिया रखा रहेगा क्वेश्चन में। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। हम लोगों ने दो क्वेश्चन अभी यहाँ पे देखा, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बहुत टफ नहीं है, आगे मिलेगा बेसिक क्वेश्चन के अलावा हम लोग देखेंगे आगे भी। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, एक साइकिल सवार जो है 12 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से 1440 किलोमीटर की दूरी को तय करने में कितना समय लेगा। तो यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया, समय पूछा गया, ठीक है ना। यहाँ पे क्या पूछा गया, समय, और समय के बराबर क्या होता है, समय इक्वल टू क्या होता है बता दीजिए, दूरी अपॉन क्या होती है, दूरी अपॉन क्या हो जाएगी, चाल हो जाएगी। यानी कहने का मतलब है टाइम इक्वल टू क्या होता है, distance अपॉन स्पीड हो जाएगी। ये हमारा फार्मूला हो गया। अब ये कह रहा है कि एक साइकिल सवार है, कोई एक साइकिल सवार है, वो जो है 1440 किलोमीटर, 1440 किलोमीटर की दूरी को किस स्पीड से चल के पूरा कर रहा है, 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल के क्या कर रहा है, पूरा कर रहा है। तो आपसे पूछा क्या गया है, टाइम बता दीजिए, टाइम क्या होगा। तो सिंपल है, कोई टफ नहीं है, आप इसको इसी फार्मूले पर रख लो, यानी distance अपॉन क्या है, हमारी स्पीड है। तो distance है 1440 किलोमीटर और ये हो जाएगा क्या, 12 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो इसको 12 से इसको डिवाइड करोगे तो 12 बारह में 144 होता है, यानी कहने का मतलब है 120 क्या लगेगा आपको। यहाँ पे देखिए टाइम हमारे किस में आने वाली है, टाइम जो है आपको घंटे का समय निकल के आया, टाइम पूछा गया ना, तो 120 आवर्स लगेगा, 120 घंटे। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से हमें क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन को कंप्लीटली जो है टेकअप करना पड़ता है। तो ये हमारा आंसर निकल के आया यहाँ पे कि वो जो है 12 किलोमीटर प्रति घंटे से अगर चलेगा, 12 किलोमीटर प्रति घंटा अगर एक घंटे में वो कितना टाइम कितना कवर कर रहा है दूरी, यानी कि एक घंटे में वो 12 किलोमीटर रन कर रहा है। कितने घंटे में, एक घंटे में। तो अब बताओ 144 यानी कि नहीं कि मतलब 1440 किलोमीटर की दूरी कितने टाइम वो करने वाला है पूरा, 120 किलो, 120 घंटे लगेंगे उसको। ये हमारी क्या हो जाएगी, आंसर हो जाएगी।
अब देखिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, ये कह रहा है एक कार जो है 490 किलोमीटर की दूरी, एक कार जो है 490 किलोमीटर की दूरी दो सही दो अपान टू अपान सेवन पार्ट उसकी बात कर रहे थे। यहाँ पे देखो मैं पूरे क्वेश्चन समझा देता हूँ क्या है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है 490 किलोमीटर की दूरी है, distance है, distance 490 किलोमीटर है, और कह रहा है कि जो दूरी है उसका दो बटे सात भाग, दूरी का दो बटे सात भाग पूरा किया गया कितने घंटे में, चौदह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वो क्या कर रहा है। देखो पूरा क्वेश्चन अब क्या कर रहा है कि एक कार चार सौ न-, एक कार जो है 490 किलोमीटर की दूरी का दो बटे सात भाग चौवालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से कितने समय में तय, क्या करेगा, तय करेगा। तो आपसे यहाँ पूछा गया है समय ही पूछा गया है, समय, ठीक है ना। अब ये समय पूछा गया है तो समय बराबर क्या होती है, दूरी बटे के क्या होती है, चाल होती है, हमें पता है। तो फार्मूला बार बार लिखने से फार्मूला याद होता है। यहाँ पर कह रहा है कि 490 किलोमीटर की दूरी का दो बटे सात भाग, यानी ये फार्म आपको क्वेश्चन यही कह रहा है कि 490 किलोमीटर जो दूरी है उसका दो बटे सात भाग कितने टाइम में पूरा किया जाता है, ये आपसे टाइम पूछा गया है। कह रहा है कि स्पीड क्या होगी, स्पीड आपका दे रखा है कि 14 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वो जाता है। तो आपसे पूछा गया कि समय क्या है, टाइम आपको बताना है कि टाइम क्या होगा, टाइम यही निकल के आएगी। तो सात भाग पहले इसका निकाल लो, दो बटे सात भाग, तो सात सत्ते उनचास और सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस किलोमीटर की दूरी वो तय कर रहा है कितनी स्पीड से, चौदह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रहा है। तो हम क्या करेंगे, 140 किलोमीटर बटे क्या करेंगे, चाल क्या है, देखो इसी प्रक्रिया है हम लोग, दूरी कितनी है 140 किलोमीटर वो दूरी तय कर रहा है, चाल कितना है इसका 14 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो 14 से डिवाइड कर दोगे तो आएगा क्या 10 घंटे, यानी 10 आवर्स का टाइम इसको लगने वाला है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया कि एक कार जो है 490 किलोमीटर की दूरी का दो बटे सात भाग चौदह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से कितने समय में तय करेगा। तो ये आपको निकल के आया कि 490 किलोमीटर का दो बटे सात भाग 140 किलोमीटर आया है और 14 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वो जा रहा है, तो समय कितना लग रहा है, 10 घंटे का समय लगेगा। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
अब देखिए एक क्वेश्चन हमारा ये है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, करा है कि एक कार जो है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, ठीक है, तीन सही दो बटे तीन घंटे में कितनी दूरी तय करेगा। आपसे दूरी पूछा गया है। एक कार जो है, एक कार जिसकी चाल दे रखी है, चाल क्या है, पंद्रह किलोमीटर है प्रति घंटा, और समय आपको बताया गया है तीन सही, समय यहाँ पे बताया गया समय तीन सही दो बटे तीन घंटे की बात कही गई है, इतना समय लगता है। तो पूछा गया है आपसे दूरी बता दीजिए, distance क्या होगा, ये हमारा क्या है क्वेश्चन है। अब देखिए क्या करना है आपको, दूरी बराबर क्या होता है, दूरी का फार्मूला आपको पता होना चाहिए। distance बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू हम लोग क्या करते हैं टाइम, यानी कि दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणे समय होता है, चार चाल गुणे समय। तो पंद्रह हमारी जो है पंद्रह घंटे प्रति, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे हमारी क्या है चाल है। अब इसमें मल्टीप्लाई कराना है टाइम, टाइम आपको देखो ना तीन सही दो बटे तीन घंटे का समय लगता है, तो तीन जो है दे रखा है तीन सही दो बटे तीन को पहले तो फ्रैक्शन को थोड़ा सा क्या करो उसको सामान्य करना पड़ेगा। तो तीन त्रिका नौ, नौ दो ग्यारह होता है, ग्यारह बटे तीन, तो ग्यारह बटे तीन ये हमारा समय ले रहा है। तो अभी कितना निकल के आएगा हमारी distance, तो तीन पच्चीस पंद्रह और ग्यारह पच्चीस पचपन किलोमीटर की दूरी आएगी। ठीक है, तो ये हमारी हो जाएगी क्या आंसर हो जाएगी। तो आज की क्लास में दोस्तों बस इतना ही, बेसिक क्वेश्चन हमने लिया था, उम्मीद करते हैं ये समझ में आएगी। नेक्स्ट क्लास जो होगी हमारी उसमें थोड़ा आपको एडवांस क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो तीन से चार लेक्चर हमारे लगेंगे, टाइम ये time and distance पर लगेगा। इसके बाद हम लोग बोर्ड एंड स्ट्रीम पढ़ेंगे, उसमें भी एक दो लेक्चर लगेगा। तो चार पाँच क्लासेस ऑलमोस्ट मुझे लगता है ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, और बहुत आसान है दोस्तों, मुझे लगता है कि टफ नहीं है, बस चीज़ों को समझना है। ठीक है ना, बाकी चीज़ें इसी टाइप से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल इस बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है ये, ये टफ नहीं है। अभी इसका जो एडवांस वर्जन मिलेगा क्वेश्चन का वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। ठीक है दोस्तों, thank you आप सभी को।